जो भी कोई चीज़ है एकदम अगर आप स्टार्टिंग से पढ़ो उसे, ना कि उसको बीच में से पढ़ने से, तो वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग और ज़्यादा समझ में आती है। HII GUYS, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Eshaan Maheshwary और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल EM MATHEMATICS पर। तो आज के इस वीडियो LECTURE में हम class 9th CBSE MATHS का Chapter 1 NUMBER SYSTEM का LECTURE नंबर 18th लेकर आए हैं, जिसमें हम बात करेंगे आपके NCERT EXAMPLES 12, 13, 14 and 15 which are present on page 18 and 19 of your NCERT textbooks. तो ये जो एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल नंबर 12, 13, 14 एंड 15, ये जो एग्जाम्पल्स हैं ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं हमारे प्रीवियस LECTURE यानी NUMBER SYSTEM 17 operations on real numbers. उसके अ, अंदर जो हमने तीन इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स जो हमने पढ़े थे उससे बेस्ड हैं ये EXAMPLES 12, 13, 14 एंड 15। इसलिए इस वीडियो को देखने से पहले मैं चाहूँगा कि आप NUMBER SYSTEM 17 देखें, और जो नहीं देखना चाहते, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते और चाहते हैं सीधा एग्जाम्पल्स समझें, तो उन्हें भी एग्जाम्पल्स बिना देखे समझ आ जाएंगे। बट वो वीडियो के साथ एकदम मज़ा आ जाने वाला है, क्योंकि जो भी अ, कोई चीज़ है एकदम अगर आप स्टार्टिंग से पढ़ो उसे, ना कि उसको बीच में से पढ़ने से, तो वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग और ज़्यादा समझ में आती है। हालांकि वो बाद में भी ऐसे, अ, EXAMPLES 12, 13, 14, 15 वैसे भी आपको समझ आ जाने वाले हैं, इतना भी कुछ इसमें प्रीवियस वीडियो से रिलेटेड नहीं है। तो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स जल्द से जल्द देख सकें। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि इस LECTURE के यानी NUMBER SYSTEM 18 example 12, 13, 14 and 15 के जो PDF नोट्स हैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आप वहाँ पे जाएं और कभी भी किसी भी चीज़ पर कहीं पे भी उन नोट्स को DOWNLOAD करें और यूटिलाइज़ करें, अपने टाइम को वेस्ट होने से बचाएं। वो नोट्स आपको प्रॉपर बताएंगे कि किस तरीके से आपने क्वेश्चन को आंसर शीट पे लिखना है जब आपके सामने एग्ज़ाम होगा, और टीचर इस तरीके से लिखने पे आपके बिल्कुल भी मार्क्स या बहुत कम मार्क्स डिडक्ट कर पाएगा अगर कोई भी मिस्टेक हो तो।
तो सब कुछ होने के बाद कुछ बच्चों के पास एट प्रेजेंट आपकी NCERT MATHS की जो टेक्स्ट बुक है CLASS 9th की वो अवेलेबल नहीं है। तो जिनके पास अवेलेबल नहीं है वो MATHS की NCERT का PDF फॉर्म जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो जिस जिसके पास NCERTs नहीं है वो प्लीज़ PDF, अ, MATHS की डाउनलोड कर लें, और जिनके पास है वो अपनी बुक्स को जल्दी से खोल लें Page No. 18 और 19 पे आपकी NCERT के, और उससे पहले एक नोटबुक और कॉपी पेन, वॉट एवर, नोटबुक कॉपी की बात है, कॉपी पेन निकाल लें और हेडिंग दे दें NUMBER SYSTEM 18 एग्जाम्पल नंबर 12। कोई भी क्वेश्चन जो है वो डिस्प्ले नहीं किया जाएगा। You are suppose to open your book, your notebook, and you suppose to have a pen in your hand. एकदम जैसे आप क्लासरूम में बैठे हो, ट्यूशन सेंटर पे बैठे हो, उस तरीके से इस वीडियो को देखो तो ये बहुत ही ज़्यादा समझ में आने वाली है। So let's begin with NUMBER SYSTEM 18 example number 12 first. तो आपका एग्जाम्पल नंबर 12 जो है वो है check whether seven root five, let me write here example number 12। तो एग्जाम्पल नंबर 12 है check whether seven root five, seven upon root five, root two plus twenty one and pi minus two are irrational और नॉट। आपको चेक करना है कि ये जो चारों आपको नंबर्स दिए हुए हैं ये इरेशनल नंबर्स हैं या नहीं हैं। तो प्रीवियस वीडियो में यानी ऑपरेशंस ऑन रियल नंबर्स वाली वीडियो में हमने सीखा था कि जब भी हम, uh, we studied that the sum or difference of a rational number with irrational number is always irrational. एक रैशनल नंबर का जब इरैशनल के साथ हम सम करते हैं या डिफरेंस लेते हैं तो वो हमेशा इरैशनल आता है। ये रिजल्ट है हमेशा 100% हर केस के लिए ट्रू है। ये प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा था, आपके NCERT में भी है इन एग्जाम्पल्स के बाद, चाहे तो आप देख सकते हैं। उसके बाद हमने एक और रिजल्ट पढ़ा था कि द प्रोडक्ट और quotient of a non-zero rational number with an irrational number is also irrational. मतलब एक रैशनल नंबर को नॉन ज़ीरो, वो rational number non zero rational number होना चाहिए, ज़ीरो नहीं होना चाहिए। उसको जब हम एक इरेशनल के साथ प्रोडक्ट करते हैं या डिवाइड करते हैं तो भी हमारे पास जो आंसर है वो इरेशनल आता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। या तो सीधा-सीधा लिख दो कि हमें तो पता है जी ये ये बात है इसलिए ये इरेशनल हैं, या फिर आप उनको चेक करके दिखा दो। तो जो दोनों मेथड्स हैं, जिसको जो पसंद आए वो वो यूज़ कर सकता है वो मेथड। वैसे दोनों ही दोनों मेथड ईजी हैं, जो जिसकी जैसी मर्जी, I mean. So first method से सॉल्व करेंगे जिसमें हमें पूरा लिखना पड़ेगा, और मैं ये मेथड जो है वो कम, अ, मतलब सजेस्ट करता हूँ क्योंकि क्या फ़ायदा है MATHS में इतना आप रट्टे वाला काम कर रहे हो, लिख ही जा रहे हो। तो आपने सिंपल, अ, यही लिखना है कि we know that, we know that द सम और डिफरेंस जो
मैंने लाइन सबसे पहले बोली।
The sum or difference of a rational number with an irrational number, of a rational number with an irrational number, with an irrational number is always irrational, is always irrational, is always irrational. तो ये बात आपने प्रीवियस लेक्चर में अच्छे से समझी, और जिसने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा तो वो आ जाके समझ ले, अगर समझ नहीं नहीं तो फिर जिसने रट्टा ही मारना है वो तो फिर वैसे ही मार ले। कि हमें पता है कि सम और difference of a rational number with an irrational number is always irrational. तो इसका मतलब जो हमारे लास्ट के दो नंबर्स हैं, therefore root two plus twenty one and pi minus two, ये सम और डिफरेंस ये रैशनल नंबर का इरैशनल के साथ, रैशनल नंबर का इरैशनल के साथ सम, रैशनल नंबर का इरैशनल के साथ डिफरेंस। तो ये दोनों नंबर्स कैसे हो गए? इरैशनल, आर इरैशनल। उसके बाद we also know that, we also know that, we also know that the product और क्वोशेंट, the product और quotient of a non-zero rational number और quotient of a non-zero rational number, non-zero rational number with an irrational number, with an irrational number is, with an irrational number is also irrational. तो ये लाइन क्या कह रही है कि एक नॉन जीरो रैशनल नंबर का
प्रोडक्ट या क्वोशेंट एक
इरैशनल नंबर के साथ, फॉर एग्जांपल ये करोगे तो आपका आंसर हमेशा इरैशनल आएगा। देयरफॉर सो, देयरफॉर लिख दो या फिर सो लिख दो, एक ही बात है। Therefore seven root five and seven upon root five are also irrational. Hence हमने चारों को इरैशनल प्रूव कर दिया। तो एक तो मेथड था ये जो कि सबसे बकवास मेथड, इतना लंबा लिखना पड़ेगा और वो भी सब बच-, कई बच्चों को तो याद ही नहीं होती लाइनें, सिंपल पता होता है मतलब क्या है इन लाइंस का, बट याद नहीं हो पाती है उनको, इसलिए ये मेथड जो है ये मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करता। बट हाँ, जो फाइव टेन परसेंट बच्चे हैं जिनको ये अच्छा लगता है या जिनको याद हुआ हुआ है, जिनको और कुछ नहीं जाना, तो then they can do this method. But आपका NCERT जो है वो ये वाला मेथड फॉलो करता है, सेकेंड मेथड। तो हमें सेकेंड मेथड में सिंपल उनको चेक करा के दिखा देना है। इस मेथड को शुरू करने से पहले आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए, वो ये हैं कि रूट फाइव की वैल्यू होती है two point two three six and so up to. इसकी डेसिमल एक्सपेंशन एक non terminating non repeating decimal expansion होती है। सिमिलरली रूट टू की वैल्यू भी आपको याद होनी चाहिए, वो है one point four one four two.
और पाई की वैल्यू अभी आपको याद होनी चाहिए, वो है three point one four one five. I repeat, आपको चार मेन इरेशनल नंबर्स की वैल्यू याद होनी चाहिए, वो भी इतनी सी जितनी मैंने लिखी है। वो चार इरेशनल नंबर कौन से हैं? वो चार इरेशनल नंबर हैं root two, root three, root five और पाई। इसमें रूट थ्री की कोई ज़रूरत नहीं थी इसलिए मैंने लिखा नहीं, बट वैसे उसकी भी आपको वैल्यू जो है याद होनी चाहिए। तो रूट टू, रूट फाइव और पाई की वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए और ये मैंने लिख दी। और इन सब की decimal expansion non terminating non repeating होती है क्योंकि ये सभी के सभी जो हैं इरेशनल नंबर्स हैं। तो सबसे पहला देखते हैं हम सेवन अंडर रूट फाइव। इसका मतलब क्या हुआ? Seven into under root five, यही हुआ, एक ही बात है। और seven into under root five का मतलब होता है two point two three six and so up to, चलता ही जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है। इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे, मल्टीप्लाई करना तो आता ही है, तो आपका आंसर आएगा fifteen point six five two and so up to. Multiply करके देखो तो यही आंसर आएगा। देखो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, ऐसे सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, फिर सेवन थ्री ज़ा ऐसे करके ट्वेंटी वन, उसके बाद ऐसे फोर फाइव आ जाएगा, ऐसे same fifteen point six five two जो है आपका मल्टीप्लाई करके जो है नंबर आ जाएगा। करके देखना आप, बिल्कुल ईजी है। तो सेकंड पे जाते हैं अब हम, सेवन अपॉन रूट फाइव। देखो ऐसे नंबर्स को सॉल्व करने के लिए आपको एक फ्यूचर लेक्चर्स में चीज़ सिखाई जाएगी, वो है रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर। तो इस लेक्चर के लिए आप एक बार याद कर लो कि हम ऐसे नंबर्स को सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, जो नीचे वाला नंबर होता है उसी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। जो नीचे वाला नंबर होता है उसी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। इसे कहते तो रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर हैं, बट ये मैं एकदम डिटेल वीडियोस के ऊपर बनाऊंगा फ्यूचर। इस बारी के लिए इतने से पार्ट के लिए ये याद रख लो, फ्यूचर में आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा, आपको पता लग जाएगा क्या हो रहा है। तो इसका आंसर आएगा seven root five upon five, क्योंकि root five into root five तो फाइव होता है, तो हमने बहुत जगह करके देख लिया, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स में भी किया था पिछले साल। अब सेवन रूट फाइव की तो वैल्यू ऊपर निकाली हुई है fifteen point six five two, नीचे फाइव से डिवाइड। अप्रॉक्सीमेट आंसर जो इसका आएगा वो होगा three point one three zero four dot dot dot. आप डिवाइड करके देखो तो यही आंसर आएगा, पीछे के dot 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 वैसे ही लगा देना, यानी non terminating non repeating decimal expansion. मैं एक बारी फिर से बता रहा हूँ कि सेवन अपॉन रूट फाइव को सॉल्व करने का ये तरीका है। अगर आप सेवन अपॉन रूट फाइव की वैल्यू डाल के सॉल्व करोगे तो इस नंबर से इसको आप ऐसे डिवाइड नहीं कर पाओगे।
वो डिफ़िकल्ट हो जाएगा और वो नहीं हो पाता, कभी भी नहीं कोई कर सकता। इसलिए हम रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर करते हैं, जो कि है ये। बट अभी अकेले आप इतना पार्ट जो है याद कर लो, क्रैम कर लो, फ्यूचर लेक्चर में इसी चैप्टर के वो आपको एकदम समझ में आ जाएगा, तो जो आपने क्रैम किया है वो आपका लर्निंग में बदल जाएगा। थर्ड पार्ट में चलते हैं, वो है root two plus twenty one. Root two का क्या मतलब है, क्या डिजिट है रूट टू के? One point four one four two dot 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 plus twenty one. Dot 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 नहीं लगाया तो नंबर कट जाएगा। Dot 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 has a very important meaning, it denotes non terminating decimal expansion. तो इसको आप ऐड करोगे तो ट्वेंटी टू पॉइंट क्या आएगा, twenty two point four one four two, यही ऐड करना है वन में। फिर सिमिलरली फोर्थ है, वो है पाई माइनस टू। पाई की वैल्यू होती है three point one four one five dot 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 minus two. इसको सॉल्व करोगे तो आएगा one point one four one five dot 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 dot. तो आप देखो इन सभी केसेस में जो हमारा आंसर आया उन सब की डेसिमल एक्सपेंशन कैसी है, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ all these have non terminating non repeating decimal expansion. All these have non terminating non repeating decimal expansion. Therefore ये non terminating non repeating decimal expansion किसकी होती है? स्टार्टिंग से चैप्टर किया हो तो ही इस लेक्चर को देखना, वरना क्या बीच में से मूवी देखने आ रहे हो। Non terminating and non repeating decimal expansion जिनकी होती है वो होते हैं इर्रेशनल नंबर। इसीलिए कहते हैं कि कोई भी चैप्टर बीच में से नहीं शुरू करना, क्योंकि हर स्टार्ट में कर पढ़ाई हुई चीज़ फ्यूचर में कहीं ना कहीं काम ज़रूर आती है। मूवी को कभी भी बीच में से नहीं देखते, एकदम स्टार्टिंग से देखते हैं तो ही समझ में आती है। That's why non terminating non repeating decimal expansion सबकी आ रही है। और ये सब कैसे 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 होते हैं, इर्रेशनल नॉन टर्मिनेटिंग। देयरफॉर हमने प्रूव कर दिया कि ये सब इर्रेशनल है। तो ये मेथड ईजी है, थोड़ा कैलकुलेशन है, जिसको ये पसंद है वो ये कर ले, जिसको ये पसंद आए वो ये कर ले। क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर 12 ही एक ऐसा एग्जाम्पल था जो प्रीवियस लेक्चर पे बेस्ड था। एग्जाम्पल नंबर 13, 14, 15, ये सब बहुत ही ईजी एग्जाम्पल्स हैं, कुछ है ही नहीं इन एग्जाम्पल्स में। Let us see example number 13 now. Example number 12 जो था वो आप एक बार दोबारा देख लें, अच्छे एग्जाम्पल हैं। मेरी वीडियो देख के ये मत देखें कि इस, सोचें कि मुझे तो आ गया जी, मुझे तो सब समझ में आ गया। एक बार लगता है कि हाँ हमें तो सब समझ में आ गया, जबकि पल्ले कुछ पड़ा होता है नहीं। इसलिए खुद से जब तक सॉल्व नहीं कर लेते तब तक कभी भी यकीन मत करें। तो ये एग्जाम्पल नंबर 13 है, उसमें कह रहे हैं कि you are suppose to add, you are suppose to add two root two plus five root three and Root two minus three root three. तो इन दोनों को आपको ऐड करना है। कुछ नहीं है, जैसे आप पिछली क्लास में एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस को ऐड करते थे, याद है आपको कैसे ऐड किया करते थे, उसी तरीके से आप इनको ऐड करके देखो तो ये भी सॉल्व हो जाएंगे। करके देखिए इन्हें ऐड ज़रा। तो two root two plus five root three, इसको किस में ऐड करना है, root two minus three root three में। I hope ये ब्रैकेट की इंपॉर्टेंस आप बहुत समझते होंगे, खासकर सब्सट्रैक्शन में, सब्ट्रैक्शन में सॉरी, इसमें तो फिर भी ठीक है, ना लगाओ चाहे लगाओ ब्रैकेट। तो अब ब्रैकेट को खोलेंगे तो two root two plus five root three plus root two minus three root three ये आएगा। अब रूट टू और रूट थ्री वाले अलग अलग करके लिख लेते हैं। तो ये टू रूट टू यहाँ पे प्लस रूट टू, फिर फाइव रूट थ्री यहाँ पे माइनस थ्री रूट थ्री, तो अलग अलग कर दिए। अब, अब इन दोनों में से रूट टू कॉमन, कॉमन लेना आता होगा, रूट टू कॉमन लिया, कॉमन लिया रूट टू, इसमें से तो क्या रह गया सिर्फ हमारा टू, और इसमें से रूट टू कॉमन लिया तो क्या रह गया वन, क्योंकि ये इंटू वन होता है ना एक टाइप से, एक टाइप से ये ऐसे होता है ना, यहाँ पे देखो रूट टू इंटू वन ऐसे लिख सकते हो रूट टू को अकेले को, तो रूट टू गया, क्या बचा वन, इसलिए हम यहाँ पे लिखते हैं वन। आधों को तो ये नहीं पता होता रूट टू गया तो सीधा वन क्यों लगा देते हैं भाई, क्यों, क्या कारण है इसका, रटा रटा है नहीं। रूट टू को रूट टू इंटू वन लिख सकते हैं, मतलब वन अभी भी बचा है यहाँ पे, हमें दिखा, हम दिखाते नहीं है हर केस में ऐसे रूट टू इंटू वन लिख के तो फिर बहुत ही बकवास बन जाए, बट वन बचा होता है इसलिए हम यहाँ पे वन लिखते हैं। उसके बाद यहाँ पे रूट थ्री कॉमन, तो उसी तरीके से फाइव माइनस थ्री बच जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, इसको ऐड करोगे तो थ्री रूट टू और इसको ऐड करोगे तो टू रूट थ्री, ये है आपका आंसर। यही करना था इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में पिछले लेक्चर वाला रिलेट, रिलेशन कुछ है ही नहीं। So I hope example number thirteen जो है बहुत ही ईजी लगा होगा और आपको समझ में आ जाएगा, हाँ ये इजी है तो ऑब्वियसली आपको लगा। एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन जो है वो और भी ज़्यादा ईजी है, उसे ज़रा देखें एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन को। एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन में हमें कह रहे हैं मल्टीप्लाई करना है आपको दो नंबर्स को, six root five by two root five multiply करना है। तो कैसे करेंगे इसको मल्टीप्लाई, बहुत ईजी है मल्टीप्लाई करना तो ये। अब कुछ बच्चे इसमें बेवकूफ़ी क्या करते हैं वो आप ज़रा आप देखना, six root five into two root five. अब कुछ बच्चे इसमें से रूट फाइव कॉमन लेने की कोशिश करेंगे और लिख देंगे सिक्स इंटू टू।
उनका आंसर आ जाएगा ट्वेल्व रूट फाइव, जो कि बिल्कुल गलत है। कॉमन लेने वाली प्रॉपर्टी होती कौन सी है? कॉमन लेने वाली प्रॉपर्टी होती है कॉम्यूटेटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ और एसोसिएटिव लॉ। ये तीन लॉज होते हैं आपके, commutative law, associative law, distributive law. तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ सिर्फ एडिशन के लिए होता है, मल्टीप्लिकेशन के लिए भी होता है, बट यहाँ पे आप ऐसे कॉमन नहीं ले सकते। क्या रूट फाइव कॉमन लोगे तो ट्वेल्व रूट फाइव आंसर निकालोगे, गलत, एब्सोल्युटली रॉन्ग। इसको आप लिखोगे six into root five into two into root five, ये लिखोगे आप इसमें six into root five into two into root five. तो क्या होगा आपका answer? Six into two twelve, root five into root five five, twelve five jar sixty. Common लेने वाली गलती ना करें इस मल्टीप्लिकेशन में, कॉमन लोगे तो आपका आंसर ट्वेल्व रूट फाइव आ जाएगा, जो बिल्कुल गलत है। आपको उसके लिए लॉज पढ़ने पड़ेंगे सारे, एसोसिएटिव, कॉम्यूटेटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव, फिर समझ में आएगा क्यों, बल्कि ये ऐसे सॉल्व होना चाहिए। सो आंसर विल बी सिक्सटी। यहाँ पे कोई कॉमन का चक्कर नहीं होना चाहिए, उसके लिए लॉज समझिए। Then we come to the last example, example number 15, which is another easy example we have. That is, and it's about division. 8 root 15 by 2 root 3. So it's given divide 8 root 15 by 2 root 3. तो कैसे लिखेंगे इसको, ये भी बहुत इजी है, बट फिर से इसमें भी थोड़ी कैलकुलेशन थोड़ा अलग लगेगा आपको एक बारी के लिए, क्योंकि पहली बार ऐसे इरेशनल नंबर का कर रहे हो। तो eight root fifteen by two root three, देखो रूट फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू थ्री, नीचे टू रूट थ्री। अब यहाँ पे eight into root five into root three, नीचे टू इंटू रूट थ्री, ये लिखा जा सकता है। हाँ, दोनों एक कॉमन अंडर रूट के अंदर हैं तो इनको अलग-अलग अंडर रूट के अंदर डाल दिया है मल्टीप्लिकेशन के बीच में। कर सकते हैं root A B is equals to root A into root B, ये हम लिख सकते हैं। ये याद रखना, root A B is equal to root A into root B, ये हम लिख सकते हैं। तो root three root three cancel, two four ज़ा eight cancel, we get four root five as our answer.
तो आपने देखा होगा कि एग्जाम्पल नंबर फिफ्टींथ, फोर्टीन्थ, थर्टीन्थ कितने ईजी हैं, कुछ नहीं है इसमें, थोड़ी कैलकुलेशन है, चंद इंपॉर्टेंट बातें थोड़ी थोड़ी बीच बीच में समझने की ज़रूरत है। बाकी एग्जाम्पल नंबर 12 जो था वो पिछले लेक्चर से रिलेटेड था और उसको भी इतना भी वो डिफ़िकल्ट नहीं था जितना सब लग रहे हैं। इस, अ, पूरे लेक्चर में हमने एक इस एग्जाम्पल में यहाँ पे रैशनलाइजेशन की थोड़ा कंसेप्ट यूज़ किए जो आप आपको नहीं आता, तो सिर्फ यही हम कहेंगे एक बारी के लिए जो है थोड़ा क्रैम कर लो, उसके बाद तो आपको क्रैमिंग का लर्निंग में बदल देंगे, क्योंकि थोड़े दिनों में ही रैशनलाइजिंग पे भी लेक्चर आने वाला है। अभी नहीं सिखा सकते, बीच में ही रैशनलाइजिंग काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता है और वैसे भी आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए बाद में रैशनलाइजिंग जो है हम समझाएंगे। So that's all this video was about example number 12, 13, 14 and 15. In the next video we'll be seeing finding root x where x is a positive real number geometrically. तो root 3.5, root 9.3, root 2.7 ऐसे कितने नंबर्स को नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट करना, ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंट करना हम सीखेंगे अगले लेक्चर से। आज के लेक्चर में बस इतना ही। पढ़ाई करते रहें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स जल्द से जल्द देख सकें। साथ ही साथ आ, आपको अगर ये वीडियो बहुत पसंद आई, कुछ समझ में आया, कुछ लगा कि मैंने अच्छा पढ़ाया है, तो प्लीज़ इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स, अपने क्लासमेट्स के बीच में। इस वीडियो को लाइक करें और कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरीज है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें। I am surely gonna answer you about that. PDF notes के बारे में मैं एक बार दोबारा बता देना चाहता हूँ कि इसके PDF नोट्स जो हैं इस लेक्चर के वो ज़रूर डाउनलोड करें, वो आपके बहुत टाइम जो है वो वेस्ट होने से बचा सकते हैं। सपोज़ करो आपको एग्जांपल्स नहीं समझ में आ रहे हैं और आपने मेरी वीडियो दोबारा देखने की बजाय नोट्स डाउनलोड कर लिए, तो सीधा नोट्स खोल के एक बारी देख लो, क्या फ़ायदा बारी बारी इतनी लंबी वीडियोस, वैसे इतनी लंबी भी नहीं है, पर ये वीडियो दोबारा दोबारा चला के देखना। अ-, अगर आप कहीं पे किसी टीचर की वो जो है क्लैरिफिकेशन नहीं ले पाते, नहीं टीचर से पूछना चाहते, तो नोट्स जो हैं वो सबसे बेस्ट होते हैं। So that's all we have for us today. Thank you and have a very nice day ahead.